नमस्कार, धर्म ग्यान में एक बाफेर आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ कविता और मेरे साथ मौझूद है हमेशा की तरह है विश्व विख्यात सुदर्शन चक्रे जोतिश चारिय श्री सन्बेतरा शोका जी जिनकी धर्म ग्यान पर की गई जितनी भी राजनेतिक भविश्वानिया है वो अब तक सौब प्रतीशक सथ साबित हुई है तो सन्बेतरा जी ने साल 2012-13 में भविश्वानी कर दी थी कि इमरान खान ही पडोसी मुल्क पाकिस्तान के वजिर आज़म बनेगे नतीजन सन्बेतराजी के भविश्वानी सबसाबित हुई फिर उसके बाद साल 2014 में एक और भविश्वानी की और वो भी इमरान खान से जोड़ी थी सन्बेतराजी ने कहा था कि 25 शब्शन नवंबर इमरान खान के लिए 25-26 नवंबर 2019 का ये वक्त इमरान खान के लिए बेहत नाजुक है अगर ये वक्त उन्होंने पार कर लिया तो ठीक वरना उनका असैसिनेशन हो सकता है नतीजन हालात भी महीं नजर आ रहे आतंकी फैक्टरी पाकिस्तान में पूरी तरह फूल रही है इमरान खान पे अंतरास्टरे दबाव है कि आतंकीों के खिलाफ कारवाई करें तो एक तरफ खाईए दूसरी तरफ हुआ अब सवाल उड़ता है जो कि कुछी महीनों बाद नया साल लगने वाल है और ऐसे में भारत पाक के लिए नया साल कैसा रहेगा खास कर इमरान खान और पाकिस्तान के लिए नया साल कैसा जाने वाला है आईए जानते हैं एक बार फिर सन्बेदराजी से पाकिस्तान और इमरान खान जो पाकिस्तान के वजीर आजम है उनकी कुंडली का विवेचन मैं कर चुका हूँ और उसमें मैंने ये सपस्ट कर दिया था कि ये वाला जो साल है उनका येर एंडिंग 25-11-2019 मुन्ता अस्टम होने के कारण उनके लिए उनके देश के लिए ठीक नहीं है देश के लिए अस्थिता कारक देश में उपद्रब आतंकवाती घटना है और देश का के मान सम्मान पर एक बहुत बड़ा कोश्चन मार्ग लगेगा और वो जो है लग चुका है आपके सामने जो है फटे में उनका जो है उसे क्या बोलते हैं पहले ग्रेलिस्ट में थे अब ब्लैक लिस्ट में तो वो उनका जो है उसे क्या बोलते हैं पतन तो हो रहा है लेकिन अभी जो 25 नू तुलन के लिए उनके देश के लिए और उनकी आयू के लिए कस्ट कारक है उसमें या तो आपका तक्ता पलट के चांसेज हैं आपका आंत्रिक विद्रो हो सकता है सैनिक विद्रो हो सकता है या फिर अगर वो जो इंटरनेशनल उनके उपर प्रेशर आ रहा है कि आतंकवादी घटनाओं का जितना जो है वहाँ पे बोलबाला और जो पॉलोसी देश जो उनकी कंप्लेंट कर रहा है उसके कारण अगर उनको विगटन कारी ताक्तो और आतंकवादी जो वहाँ पर आप और वो एक्षों करते हैं तो उसके कारण उनके कोई भी प्राण घा तक अशन होसकता उनके द्वारा तो इसलिए उनको अपने अपनी सिक्यूरिटी का सिक्यूरिटी बिलीच करके अगर निकलते हैं तो उनकी जान को खत्रा हो सकता दूसरा मैंने एक भविश्यवानी ये भी की थे कि 25 और 26 दिसंबर को 6 ग्रह एकी राशी में आ रहे हैं छे ग्रह जब एक राशी में होते हैं तो आप पास्ट का अगर स्टडी करते हैं 6, 7 या 8 ग्रह जब भी एक राशी में आए तो विश्व में कहीं न कहीं भारी उतल पुतल लेकिन इस टेम जो वहाँ जो योग बन रहा है वो पाकिस्तान के लिए बहुत ही खतरनाक योग है और मैंने उसके लिए भारत की अवाम से रिक्वेस्ट भी की थी कि ये बहुत पहले कर चुकाओं में इलेक्शन से पहले कर दिये थे 19 के इलेक्शन से कि आपको अपने देश का परधान मंतरी ऐसा चुनना जो प्रोएक्टिव हो जो प्रोएक्टिव हो और समय के हिसाब से वो तुरंत एक्शन ले सके अभी आप जो सीमा पार से जो बाते हो रही हैं जिस तरीके से उनके मंतरी और खुद इमरान खान परमानू अटैक की धंकियां हम परमानू देश हैं कोकली धंकिया कहें सर्थ जो दे रहे हैं कोकली नहीं ये कौम जो है जो जिहादी मानसिकता वाले लोग है वो लोग कभी भी कुछ भी कर सकते हैं मैंने बहुत पहले ही इस चीज़ को भांप कर ये भविशेवानी कर दी थी कि देश का परधान मंतरी इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए सिर्फ माननी शिरी नरेंदर मोदी जी ही हैं और वो देश ने भारी भूमत से माननी मोदी जी को देश का परधान मंतरी बनाया तो एक फ्रंट पे हम बिलकुल सेव हो चुके हैं अब जो है पच्छिस दिसंबर या शबिस दिसंबर से प्लस माइनस ट्वंटी डेज पहले या पच्छिस शबिस दिसंबर के बीस दिन बाद के बीच में हमारा पडोसी देश कोई भी घीगोनी हरकत कर सकता है इसके लिए देश को देश के सुरक्षाबलो को और देश के राजनेताओं को संचियत रहना चाहिए इवन अपोजिशन में भी जो लोग हैं उनको ऐसे वक्तवियन नहीं देने चाहिए जिसको इंटरनेशनल बाडी के सामने पाकिस्तान जो है नमक मरच लगाके पेश करें तो इसकी में बहुशेवानी बहुत पहले ही कर चुका हूँ पाकिस्तान की आंत्रिक स्थिती भी बड़ी भी स्पोटक है बुखमरी के कारण महां लोग परिशान हैं हर तरीके की समस्चे आ रही है और बिना सोचे समझे इमरान खान जी ने जो भी डिसीजन लिये टमाटर वहां डेट सो से चार्ट सो रुपे के बीच में बिकरा है यहां से जो भी चीजें उनको हम एक्सपोर्ट करते हैं तो उनकी बुरी अहलत है यहां तो कोई फरक पड़ा नहीं है ड्राइफ रूट था वो अफगानिस्तान से आ रहा है पेट्रोल से ज़्यादा जो दूद मेंग है पेट्रोल से ज़्यादा दूद मेंग है वहां से कोई भी चीज पाकिस्तान से जो इंपोर्ट वाली थी उस पे हमारे देश पे कोई फेक्ट नहीं पड़ा लेकिन वहां जो है वो दाने दाने को तरस रहें तो विनाश काले विफरीद बुद्ध ही जब समय खराब होता है उसकी मैं डेट साल पहले ही भविश्यवानी कर चुका हूँ अगर टाइम से उन्होंने उसका निर्ने लिया उता अभी भी समय है वो अपने देश को अपने देश की अवाम को अगर बचाना चाहते हैं तो जहादी मानसिक्ता का त्याग करें जहादी मानसिक्ता के लोगों को संगठनों को वहां पर बेन किया जाए उनको जेलों में डालें तब कहीं जाके उनकी स्थिती सुधर सकती है Otherwise यह वाला साल जो है पाटिस्तान से किसी भी हालत में किसी भी करीके से उसके लिए जो है शुब नहीं है उनको अशुब वल ही प्राप्त होंगे रही बात P.O.K की P.O.K के लिए मानिय मोदी जी ने संसद में ये कह दिया और हमारे ग्रह मंतरी ने ये डिकलियर कर दिया मानियामिच शाजी ने की भाईया P.O.K अब हम लेकर रहेंगे इसे से जुड़ा मेरा एक और सवाल है जो की 370 के खिलाफ 370 को लेकर भारत के खिलाफ पाकिसान ने कोशिश तो खूब की लेकिन हर तरफ से उसे मुझी खानी पड़ी अंतरास्ट्रे मंज से लेके यूएन में लेकर या फिर हम कहें के अंतरास्ट्रे अदालत में भी लेकिन अब जो कि आपने भी धर्म ग्यान पर ही कहा कि पियम मोदी जी के लिए साल 2020 कैसा जाएगा आपने ये भी कहा कि खासकर 2020 में पियम मोदी जी को पी, एस और के इनिशल नाम के लोगों से सचेत रहना चाहिए ऐसे में से पी नाम से तो सबसे पहले पाकिस्तान आता है क्योंकि क्या लगता आपको 2020 में मोदी जी को पाकिस्तान से सबसादा सचेत रहना चाहिए बिलकुल पाकिस्तान कोई ऐसी घिगोनी हरकत ना करे उसके लिए प्रोएक्टिव रहना है अब एक चीज देखिएगा बड़ी हास्यपत स्थिती है पाकिस्तान की परिवार होता है परिवार में जो बच्चा कुछ नहीं कमाता कोई काम नहीं करता अगर वो घर में कहें कि भाईया मेरे को आप अलग कर दो मेरे को अलग स्थेट दे दो मेरे को अलग मतलब मेरे को घर से अलग कर दो और मैं अपने आप कर लूँगा आप सोचो उसकी क्या हलोत होगी यही हालत पाकिस्तान के लोगों की है और पाकिस्तान द्वारा पिये को पेमपर किया जा रहा है और कश्मीर में जिन लोगों को पे कि कश्मीर हमें जो है अलग स्टेट अलग उसे क्या बोलते हैं राजे की जो बीच में मांग कर रहे हैं वो पाकिस्तान के लोगे उन्हें जरभी बुद्धी नहीं है कि हिंदुस्तान के साथ हिंदुस्तान में कश्मीर का जो वश्चस है जिस तरीके से उनको फाइनस किया ज आती है आप अपने पैरों पर कदम अपने कदमों पर कड़े होने लाइक नहीं हैं जो ये कहरें वो भी डग्मगा रहें उनके कदम भी डग्मगा रहें और उनके साथ जाने का क्या फाइला तो ये जो है कश्मीर के जो ढ़ाई तीन आपके जो डिस्टिक हैं जिसमें ये आतंकवादी और विगटन कारी थाक्तों ने अपने पैर जमा रखें अब उनको भी उखाड फैका जाएगा जाते जाते मेरा एक सवाल ये है कि जो कि आपने काये कि साल 2020 पाकिसान को शुफल नहीं देगा ऐसे में सा मैं जानना चाहती हूँ कि साल 2020 इमरान खान के रहते हुए क्या साल 2020 के अंत तक क्या आपको लगता है सा कि भारत पाकिसान के रिष्टों पर जमी बर्फ पिघल पाएगी इमरान खान के रहते हुए साथ देखिए वैसे मोदी जी को एक मुका देना चाहिए इसको लेकिन वो तभी जब वो वहाँ पर जो आतंक वादी संगठन आतंक वादी लोगों को जियो उसने आश्रे दे रखा है जब तक उनसे वो छुटकारा नहीं पाते वो ये शो नहीं करते कि वाके में अब उनकी मानसिक्ता वो नहीं है क्योंकि जिहादी मानसिक्ता वालों के साथ भारत कभी भी बाचित नहीं करेगा और कोई चांस नहीं है पाकिस्तान के पास और इमरान खान के पास लास्ट आप्शन रहता अपनी इज़त और अपनी जान को बचाने का वो ये है कि वो किसी भी तरीके से पहले तो ये लोग जो है छदम बेश में जो युद कर रहे थे वहां से आतंक पादी उसके लिए उन्होंने ऐसी बेरिकेट्स लगा दियें कि वहां से परिंदा भी इदर नहीं आ सकता हो गुरवादी तो दूर की बात है वो एलोसी पर ही धेर कर रहे हैं उनको हमारी आर्मी इतनी सक्षम और इतनी हाई टेक है कि उनको वो अब जो आपने देखा कि पाकिस्तान वाले अपने बैट वहलों की दो लाशे लिजाते वे दिखा है मरे तो दस से उपर हैं लेकिन दो को गशिटते वे लिजाते वे दिखा रहे थे तो पैट करने के पूरी कोशिश वो अब उनका जो स्ट्रेजी बिल्कुल खतम होगी है कि यहां 370 और 35 है बिल्कुल खतम हो गया वो अप्शन उनके पास रहा नहीं अब लास्ट ऑप्शन है कि भीड़ जाओ अगर वो भीड़ने की बात करते हैं कहीं पे भी उनके दिमाग में अगर कोई बात करते हैं तो इंडिया विल हैव तो टेक प्रोएक्टिव एक्शन प्रोटली फुली कॉंफिडेंट अगर वक्त रहते हुए पाकिस्तान ने आतंक्यों के खिलाफ कोई बड़ा कदम ने उठाया सही कदम ने उठाया तो साल दो हजार बीस पाकिस्तान के लिए अशुब साबित हो सकता है अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को प्लीज शेयर और लाइक करना मत भूलेगा